सबके मन को भाए राजेश मसाला, पापड़ और गुलाब जामुन। इस प्रोग्राम के सह संयोजक हैं MMR group, building beyond excellence, शुद्ध प्लस पान मसाला, तुम में भी मैं हूँ, urban woods inspired by your dreams, सबके मन को भाए राजेश मसाला, पापड़ और gulab jamun. Indian youth film academy, away to Bollywood.
नमस्कार, दोपहर_WAR में आपका स्वागत है। मैं हूँ रमन पांडे। लखनऊ विकास प्राधिकरण और करप्शन का चोली दामन का साथ नजर आ रहा है। आलम यह है कि अथॉरिटी के डकैत अफसर और बाबुओं पर हाथ डालने की हिम्मत पुलिस वालों की तो दूर, LDA के वीसी तक के हाथ में नहीं है, वो भी एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। इसी के नजीर है मुक्तेश्वर नाथ झा, एक डकैत। LDA के इस अरबपति लुटेरे बाबू को वीसी ने पकड़ तो लिया, लेकिन लखनऊ पुलिस ने थाने से ही इस डकैत बाबू को छोड़ दिया। आलम यह है कि इस अरबपति डकैत ने अपनी बीवी के नाम पर भी अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज बना रखी हैं, लेकिन मजाल यह है कि इस पर कार्रवाई कोई कर सके। इस डकैत पर क्यों हाथ डालने से बच रही है पुलिस, हम इस पर चर्चा करेंगे दोपहर_WAR के इस एडिशन। ये भ्रष्ट नहीं डकैत है। हमारे साथ इस चर्चा में तमाम खास मेहमान जुड़ेंगे और सबसे खास बात यह है कि वीसी के एक्शन लेने के बाद वहां तहरीर लिखने के लिए कोई तैयार नहीं था LDA का कोई अधिकारी, और जिस व्यक्ति ने तहरीर लिखी वो तहरीर लिखने के बाद वहां से छुट्टी लेके चला गया, थाने से इसको छोड़ दिया गया। क्यों आखिर ऐसा हुआ? जीरो टॉलरेंस की जो नीति है सरकार की, उसमें ऐसे करप्ट बाबुओं को, जो कि एक अदना सा कर्मचारी है जो अरबपति बन बैठा है, क्यों झेल रही है सरकार? इस पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ नवीन श्रीवास्तव बीजेपी प्रवक्ता जुड़ गए हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। कृष्णकांत पांडे जी कांग्रेस प्रवक्ता, आप भी हमारे साथ बने रहेंगे, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और वीरेंद्र सिंह हमारे वरिष्ठ सहयोगी और लखनऊ के ब्यूरो चीफ, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं दोपहर_WAR और देखते हैं कि ये कैसे भ्रष्टता की पराकाष्ठा पार करके डकैत बन गया बाबू। तो इससे पहले कि आज का डिस्कशन आगे बढ़ाएं, आप ये जरूर जान लीजिए कि आपके पास रहने के लिए अपना एक अदद घर भले ना हो, लेकिन लखनऊ विकास प्राधिकरण यानी LDA के अरबपति डकैत बाबू के पास अरबों के प्लॉट्स और प्रॉपर्टीज हैं। हम बात कर रहे हैं LDA के करोड़पति डकैत बाबू मुक्तेश्वर नाथ ओझा की, जिसके नाम 30 से ज्यादा मामले दर्ज हो चुके हैं। एक और जहां भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की बात कही जा रही है, वहीं दूसरी ओर इस भ्रष्ट डकैत को एक अदने से कर्मचारी को थाने से ही छोड़ दिया गया और ये छोड़ा जाना पुलिस पर सवालिया निशान खड़े करता है। LDA के इस करोड़पति बाबू के रसूख पर देखिए ये हमारी स्पेशल रिपोर्ट कि कैसे ये भ्रष्ट बन के और डकैत बन गया। इस बाबू की पूरी कहानी सुनाते हैं आपको।
LDA का करोड़पति बाबू, LDA बाबू मुक्तेश्वर नाथ ओझा का रसूख। करोड़पति बाबू ने बनाए आधा दर्जन बेशकीमती प्लॉट। प्रियदर्शनी योजना में 31 भूखंडों पर किया घपला। पत्नी के नाम अब तक चार भूखंड आ चुके सामने। यह रसूख है LDA के एक बाबू का, नाम है मुक्तेश्वर नाथ ओझा। ये केवल नाम और पद के बाबू हैं, लेकिन इनके खाते में आज आधा दर्जन बेशकीमती प्लॉट जुड़ गए हैं। केवल इनकी पत्नी के नाम अब तक चार भूखंड सामने आ चुके हैं और ये कारगुजारी इन्होंने प्रियदर्शनी योजना के 31 भूखंडों में घपला करके अंजाम दिया है। मुक्तेश्वर नाथ ओझा के खिलाफ 31 प्लॉटों का घपला करने की शिकायत आवास विभाग और विजिलेंस तक में लंबित है, लेकिन प्रियदर्शनी योजना से गोमती नगर विराट खंड में पत्नी के नाम फर्जी समायोजन करने के आरोपी बाबू पर इससे पहले भी कई मामले के खुलने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। बताया जा रहा है कि प्रियदर्शी योजना के इकतीस भूखंडों का इसने फर्जी आवंटन बैक डेट में ही कर डाला था। ये इकतीस भूखंड साल 2008 में काटे गए। रिकॉर्ड ये बना कि इन भूखंडों को फर्जीवाड़ा करके 2005 में ही आवंटित दिखा दिया गया। अब बाबू के कारनामों की वजह से LDA को करोड़ों रुपए की चपत लगी है। पत्नी के नाम अब तक चार भूखंड सामने आए, जबकि LDA के नियमानुसार एक आवंटी को एक से अधिक भूखंड आवंटित नहीं हो सकते। प्रियदर्शी में भूखंड एक आब्लिक छह को फर्जी तरीके से विराट खंड में भूखंड संख्या दो आब्लिक दो सौ इकहत्तर से समायोजित कर लिया। प्रियदर्शी और जानकीपुरम योजना की 500 से अधिक फाइल गायब करने का आरोप। गोमती नगर विस्तार के सेक्टर चार में भी आठ भूखंडों के मनमाने आवंटन की आवास विकास में शिकायत। प्रियदर्शी योजना में परिजनों के नाम पर भूखंड आवंटन की शिकायत। 1990 में संविदा कर्मचारी से LDA में काम शुरू करने वाले मुक्तेश्वर नाथ ओझा को खुद अधिकारियों की सरपरस्ती ने LDA में घोटाले का सरताज बना दिया। 2011 में LDA में स्थायी नौकरी पाने के बाद तेजी से उसकी हैसियत बढ़ी। बताया तो ये भी जा रहा है कि सूबे में सियासी चाह के चलते उसके सपा से सियासी संपर्क हैं। वहीं उसने बीएसपी से टिकट लेकर विधानसभा चुनाव तक लड़ने की तैयारी कर ली थी। हालांकि टिकट नहीं मिला, जिसके बाद वो बीजेपी से भी जुगाड़ में रहा।
फाइलों की जानकारी न देने पर LDA वीसी ने आरोपी मुक्तेश्वर नाथ ओझा को गोमती नगर थाने में तहरीर देकर कराई गिरफ्तारी। हालांकि अधिकारियों का साफ कहना है कि इस तरह की लापरवाही कतई बर्दाश्त नहीं की जाएगी और आगे से LDA के कोई भी बाबू है, अगर ऐसा कोई मामला सामने आता है तो सख्त सख्त कार्रवाई की जाएगी। कैमरा पर्सन जितेंद्र के साथ में अंकुश जायसवाल, Bharat Samachar, Lucknow.
पूरे Uttar Pradesh की जनता देख रही है कि कैसे ये भ्रष्ट डकैत LDA को चूना लगाता रहा और आलम यह है कि इसको थाने से छोड़ दिया गया। LDA का वीसी वीसी बिल्कुल हेल्पलेस महसूस कर रहे हैं अपने आप को, तहरीर तक लिखने वाला कोई नहीं है। तहरीर पर मुकदमा दर्ज हुआ, तहरीर पर गिरफ्तारी हुई, लेकिन थाने से ही छोड़ दिया गया। सबसे पहले नवीन श्रीवास्तव जी, बीजेपी प्रवक्ता हैं, पूरे Uttar Pradesh की जनता उसकी तरफ से हम सवाल पूछ रहे हैं कि जीरो टॉलरेंस कैसे होगा, जनता को यकीन कैसे आएगा जब एक अदना सा आदमी अधिकारियों को अपनी उंगली पर नचाएगा और वीसी तक को अपनी उंगली पर नचाएगा, और उसके रसूख का आलम यह है कि तहरीर उसके डिपार्टमेंट के सबसे बड़े अधिकारी द्वारा देने के बाद भी उसकी गिरफ्तारी होती है और थाने से ही छोड़ दिया जाता है। थाने से क्यों छोड़ा गया, कौन लोग इसके पीछे हैं, इस डकैत के पीछे कौन लोग हैं?
देखिए रजत जी, ये मुक्तेश्वर नाथ ओझा जिस बाबू की बात कर रहे हैं, इस तरह के बहुत सारे लोग LDA में हैं जिन्होंने, और इनकी कार्य संस्कृति, इनकी जो अरबों की संपत्ति और इनके भ्रष्टाचार का आप दिखा रहे हैं, ये पिछली सरकारों की संस्कृति को भी उजागर करते हैं। पिछली सरकारों में भी इस बाबू के खिलाफ बहुत सारी शिकायतें हुई थी, सिर्फ इसी के नहीं नहीं सुनिए, नहीं अभी क्या है देखिए, आप जीरो रजत जी जीरो टॉलरेंस की जब आप बात कर रहे हैं, हमारे नए वीसी प्रभु एन सिंह ने जब से चार्ज लिया, LDA में व्याप्त भ्रष्टाचार को रोकने के लिए उन्होंने पहल शुरू की, बहुत सारे और देखिए उसके तहत उन्होंने बहुत सारी चीजें कर जी जी तो जीरो टॉलरेंस हम किसी के भ्रष्टाचार को बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं।
नहीं, पिछली सरकार छोड़िए, अभी कल क्यों छोड़ा गया इसको? जब जब ये थाने से क्यों छोड़ दिया गया? अकेला आदमी क्या क्या अकेला चना क्या भाड़ फोड़ेगा? उन्होंने तो बहुत सारा, उन्होंने बहुत सारा किया है, लेकिन लेकिन नहीं, मुझे यह बताइए कि थाने से किसने छुड़वाया? इस डकैत को थाने से छुड़वाने में किस बड़े डकैत का रोल है?
नहीं नहीं किसी बड़े डकैत का नहीं, थाने में चूंकि जब इसको एक फाइल पर पकड़ा है वीसी साहब ने, वहीं से डीआईजी को फोन करके इसको गोमती नगर पुलिस के हिरासत में दिया।
जी।
गोमती नगर पुलिस जब ले गई, तहरीर जैसा आपने खुद भी बताया कि तहरीर लिखने वाला कोई नहीं है, जिसने लिखा वो छुट्टी चला गया। थाने में तहरीर दी गई लेकिन उसके खिलाफ कोई चीज़ नहीं थी, इसलिए जब तक जांच न हो इस आधार पर यह थाने से छूट गया। लेकिन आज मैं बता रहा हूं कि LDA की तरफ से इसके खिलाफ तहरीर के साथ साथ साक्ष्य के रूप में जितने सारे दस्तावेज और सबूत हैं आज वह दिए जा रहे हैं और इसकी गिरफ्तारी आज होनी चाहिए।
एक बात बताइए, एक बात बताइए वीरेंद्र जी, वीरेंद्र जी बड़ी बड़ी आश्चर्यजनक चीज है, पूरी लखनऊ को पता है कि ये भ्रष्ट है, ये डकैत है, ये करप्ट है और ये आ, अपने बड़े अधिकारियों को सेट करके रखता है। दूसरी बात है कि दो दिन पहले इसको थाने से छोड़ दिया गया कि साक्ष्य नहीं है, और आज इसके पास साक्ष्य आ गया, जबकि पूरे लखनऊ को पता है, सारी मीडिया को पता है, सारे अफसरों को पता है, सारे मंत्रियों को पता है कि ये भ्रष्ट है। वीरेंद्र जी,
देखिए, मुक्तेश्वर नाथ ओझा भ्रष्टाचार का वो राक्षस है जो बसपा सरकार में पैदा हुआ, फला फूला, पनपा और LDA और Uttar Pradesh और लखनऊ के लोगों को लूटता रहा। अधिकारियों का संरक्षण हुए बिना कोई बाबू इतना लूटपाट नहीं कर सकता है। मुक्तेश्वर ने LDA में जिसने भी उसके खिलाफ हिम्मत की बोलने की, उसने उसको डराया। उसने कई कई सैकड़ों प्लाटों का वारा न्यारा कर रखा है, हजारों फाइलें गायब कर रखी हैं।
अब वक्त आ गया है कि ऐसा बीसी आया है LDA में जो मुक्तेश्वर के को थाने तक भेज सकता है, लेकिन अब क्या कारण थे, थाने से क्यों छोड़ दिया गया, ये अपने आप में बड़ा आश्चर्य का विषय है कि इतना भ्रष्टाचारी बाबू और जिसको बीसी खुद पकड़वा रहा हो और थाने छोड़ दिया जाए और वो थाने में बैठ के तंबाकू बना रहा है।
बहुत आश्चर्य का विषय है।
आप देखिए वो जो है दरोगा के बगल में बैठ के लगता है जैसे वही थानेदार हो वहां बैठा है, हाँ, और तंबाकू खा रहा है वो बना के वहां बैठ के आराम से।
शर्म देखिए, शर्म पुलिस, पुलिस को बिल्कुल, और, और वो पुलिस वाला मुस्कुरा, पुलिस वाला मुस्कुरा रहा है। देखिए न, नवीन श्रीवास्तव जी, पूरे उत्तर
इतना धूर्त है ये, इतना बदमाश है ये बाबू।
नहीं, निश्चित रूप से जी
नवीन श्रीवास्तव जी, नवीन श्रीवास्तव जी सुनिए, सुनिए, पूरे Uttar Pradesh की जनता देख रही है और वो निश्चित रूप से सवाल पूछेगी। मैं आपको बता रहा हूं, आजमगढ़ में जो शराब माफिया था मुलायम यादव, उसने धमकी दी थी एसपी को, अजय साहनी को, और अजय साहनी ने उसकी धमकी को कबूल किया था, बोला था तुम जल्दी सलाखों के अंदर होगे। वो उस आईपीएस अफसर ने अपने वादे को निभाया और उसको सलाखों के अंदर किया, और उसके बाद दूसरा एक एनकाउंटर हुआ जिसमें उनको गोली भी लगी। ऐसे सारे पुलिस वालों को हम बिल्कुल अप्रिशिएट करते हैं और हम उनकी बातें भी दिखाते हैं, उनकी पॉजिटिव रिपोर्ट भी करते हैं। लेकिन सवाल यह है कि इस LDA के बाबू का इतना बड़ा रसूख हो गया कि ये थाने से छूट जाएगा और थाने में बैठ के तंबाकू बनाएगा। ये कितनी शर्मनाक चीज है पुलिस के लिए। कृष्णकांत पांडे जी आपसे रिएक्शन चाहेंगे।
LDA में जिस तरह से वीसी ने इनको पकड़ा ओझा को, मैं समझता हूं एक मुक्तेश्वर नाथ ओझा नहीं, कई ओझा उस LDA में पड़े हुए हैं, लेकिन वीसी को बधाई है कम से कम एक ओझा को ले आने का काम उन्होंने किया।
बिल्कुल
लेकिन जिस तरह से थाने में, जैसे आपने कहा कि थाने में इस तरह शर्मनाक घटना, मैं तो कहता हूं ये थाने के दरोगा और एसओ के लिए शर्मनाक घटना नहीं है, ये Uttar Pradesh सरकार के लिए शर्मनाक घटना है कि Uttar Pradesh की राजधानी में भ्रष्टाचार का इस तरह से पनपने के बावजूद थाने में बैठा हुआ व्यक्ति जिस तरह से तंबाकू बना रहा है, आपके स्क्रीन पर देखा जा रहा है, और जो वो तो बधाई है आपके चैनल को कि आप इस तरह के मुद्दे को उठाए, कम से कम जनता तक आप पहुंचा रहे हैं इस बात को।
नहीं, हम डकैत को छोड़ेंगे नहीं, इस डकैत को।
और और इस तरह से यह डकैत और राक्षस के रूप में बैठ के थाने में कर रहा, थाने के सिपाही दरोगा निरीह हालत में उसके सामने बैठे हुए जो देखने को मिल रहा है, यह Uttar Pradesh सरकार के लिए शर्म की बात है। थाना तो इसके बाद नंबर दो पे
रमन जी,
चलिए
आता है।
रमन जी
चलिए वीरेंद्र जी से पूछते हैं कि जरा इसकी डकैती के कुछ किस्से बताएं हमारे दर्शकों को, उसके बाद नवीन जी से पूछेंगे कि ये डकैत कब जाएगा सलाखों के पीछे।
देखिए, अभी जब 2008 में इसका खुलासा हुआ तब बसपा सरकार थी Uttar Pradesh में, और उस समय LDA में लूटपाट का एक बहुत बड़ा दौर चल रहा था रमन जी, और बहुत सारी जांचें हुई, फिर अखिलेश यादव की सरकार आई।
जी, बहुत बड़ा ग्रुप था, बहुत बड़ा गैंग था,
ये मुक्तेश्वर नाथ कमर में रिवॉल्वर लगा के नंगी घूमता है। LDA के अधिकारी डरते हैं इसके खिलाफ बोलने में, किसी की हिम्मत नहीं पड़ती कि इसके खिलाफ कोई शिकायत कर दे। अगर कर देता तो ये तुरंत उनके कमरे में रिवॉल्वर लेके पहुंच जाता है। और पुलिस इसको बार बार क्यों छोड़ देती है, इसके पीछे भी तमाम कारण है। उसके पास पैसा है और वो पुलिस को उसी से मैनेज कर लेता है। तो मुक्तेश्वर नाथ तो इतना आगे बढ़ चुका है कि पहले उसने 2012 में बसपा से टिकट मांगा, बसपा के टिकट के लिए वो कई करोड़ रुपया खर्च करने को तैयार था, फिर उसको टिकट नहीं मिला, फिर वो समाजवादी पार्टी में उसने टिकट मांगा था और अब बीजेपी में उसने कोशिश की।
टिकट नहीं मिला उसको।
तो जो बाबू इतना उसका कहा जाए महत्वाकांक्षा उसकी बढ़ी हुई है कि वो Uttar Pradesh की विधानसभा में पहुंचना चाहता है अपने काले धन, अकूत धन और कुकर्मों के जरिए। ऐसे लोग अगर थाने में बैठाकर उनको महिमा मंडन किया जाएगा, अगर उनको सम्मान दिया जाएगा, उनकी वहाँ खातिरदारी होगी, तो ये Uttar Pradesh पुलिस के बहुत शर्मनाक चेहरा है और शर्मनाक दिन है।
बिल्कुल। नवीन श्रीवास्तव जी, दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। ये करोड़पति बाबू नहीं है, ये अरबपति बाबू है और डकैत बाबू है ये। दूसरी चीज है कि पूरा LDA लूट लिया, पंद्रह से ज्यादा प्लॉट हैं, चार प्लॉट थे इसकी पत्नी के ही नाम है, जबकि एक आवंटी को एक आवंटी के नाम से एक से ज्यादा प्लॉट नहीं दिए जा सकते। दूसरी चीज है कि जितनी सरकारें आई उन सब में इसको जो जो इंपॉर्टेंट योजनाएं थी वो योजनाएं मिलती रही। हमारा सवाल दो है आपसे। पहला सवाल तो ये कि ये सलाखों के भीतर कब जाएगा, इस पे जीरो टॉलरेंस की जो आपकी स्कीम है।
हाँ, नहीं, जब मुख्यमंत्री कहते हैं कि हम भ्रष्टाचार न करेंगे न करने देंगे, हमारी नीति पारदर्शी है, और हम भ्रष्टाचार के खिलाफ परिणाम देंगे, और थाने में बैठा के जो है भ्रष्टाचारी छोड़ दिया जाता है।
हाँ। हाँ। तो क्या मुख्यमंत्री से बड़े पुलिस वाले हैं? देखिए, दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है नवीन जी, एक तो ये कब अंदर जाएगा, दूसरी बात है कि इसको जो प्रोटेक्ट कर रहे हैं, जो तस्वीरें थाने में आई हैं उनके खिलाफ कब एक्शन होगा।
जी।
तीसरी चीज है कि इसके जो आका हैं, जो महाडकैत हैं, उनके खिलाफ कब एक्शन होगा। और चौथी चीज ये है कि क्यों ना इसका शस्त्र का लाइसेंस निरस्त किया जाए, इसलिए कि ये धमकाता है अधिकारियों को।
बहुत सही, बहुत सही।
ये चारों सवालों के जवाब दीजिए आप।
निश्चित रूप से रजत जी, देखिए सबसे पहले तो जो आपने स्क्रीन पर दिखाया और हम लोगों को भी संज्ञान में आया कि ये जब LDA के वीसी ने डीआईजी को फ़ोन करके इसको पुलिस बुला के अरेस्ट कराया तो थाने नहीं सुन, वही मैं उसको जवाब देने दीजिए जरा रजत जी।
सोचिए, डीआईजी को फोन करना पड़ रहा है जी, सोचिए सोचिए कितनी बड़ी बात है ये।
तो था
LDA के वीसी को इतना डर है कि वो डीआईजी को फोन कर रहा है, वहां कोई तहरीर लिखने वाला नहीं है।
नहीं, मेरी बात जरा रजत जी हो जाए तो थाने से किन परिस्थितियों में यह छूटा, यह बहुत गंभीर विषय है।
जी
दूसरी चीज जो आपने अपने स्क्रीन पर दिखाया कि थाने में बैठ के वो तंबाकू मल रहा है आराम से, जैसे वो अपराधी ना हो कोई वीआईपी हो वहाँ पे, तो ये बहुत गंभीर विषय है और निश्चित रूप से संबंधित जो अधिकारी हैं इस विषय को बहुत गंभीरता से लेंगे और इसमें जिनकी गलती है उनके खिलाफ कार्रवाई भी करेंगे। दूसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूं रजत जी कि LDA में जैसा अभी वीरेंद्र जी ने भी कहा कि पिछली सरकारों में ये लोग बहुत फले फूले, अब हमने हमारे मुख्यमंत्री योगी जी की जो जीरो टॉलरेंस है भ्रष्टाचार पर, उसके तहत ही हमारे, मैं तो बधाई दूंगा अपने वीसी को प्रभु एन सिंह को कि जिन्होंने इतने बड़े वेल को पकड़ने की कोशिश की जो है। और और मैं एक, एक बात और बता रहा हूं मैं, इसके खिलाफ देखिए आज, आज एक्शन, हाँ बिल्कुल जी,
नहीं, एक बात सुन लीजिए, बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात सही है। आप सोचिए LDA में इसके खिलाफ एक्शन नहीं होता अगर वीसी ने एक्शन नहीं लिया होता। वीरेंद्र जी, वीरेंद्र जी, तो सवाल यह है कि जहां ईमानदार अफसर एक्शन भी ले रहा है तो उसको बैकअप सपोर्ट कहां मिल रहा है?
नहीं बैकअप सपोर्ट मिल रहा है रजत जी, बिल्कुल मिल रहा है जी।
बैकअप सपोर्ट वीरेंद्र जी, बैकअप नहीं नहीं नहीं, डीआईजी को फोन किया गया, तहरीर लिखवाई गई, उसके बाद भी वो थाने छूट गया, तो क्या बैकअप सपोर्ट है ये?
देखिए, गोमती नगर के इंस्पेक्टर को तुरंत सस्पेंड कर देना
तुरंत सस्पेंड
हाँ
चाहिए, क्योंकि ये पुलिस की नाकामी है।
करना चाहिए, इसका लाई, इसका इसका लाइसेंस तुरंत निरस्त करना चाहिए।
अगर कुछ नहीं है, इतने उसके खिलाफ शिकायतें हैं, वो रिवॉल्वर लेके घूमता है, पुलिस को खुद मुकदमा कायम करना चाहिए उसके खिलाफ।
तीस से ज्यादा, तीस से ज्यादा शिकायतें हैं, तीस से ज्यादा तीस से ज्यादा मामले हैं।
तहरीर का इंतजार नहीं करना चाहिए ऐसे मामलों में, क्योंकि ये मुक्तेश्वर गुंडा है, अपराधी है और ये आर्थिक अपराध करता है, लूट करता है। इसके खिलाफ तो अब तक इसको जेल में सड़ा देना चाहिए। ऐसे लोगों का मनोबल टूट जाएगा अपने आप, इनकी सारी संपत्ति जब्त कर
वीरेंद्र जी वीरेंद्र जी, जहां तक
और और पूरे लखनऊ को पता
लेनी चाहिए।
जहां तक आज मुझे जानकारी है कि LDA में इसके खिलाफ सारे साक्ष्य इकट्ठा करके आज पुलिस को LDA दे रही
है, पूरे लखनऊ को पता है इसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं।
नहीं, एक चीज और है,
है और उसके पश्चात इसकी गिरफ्तारी भी होगी और जितनी इसकी संपत्ति जब्त करने वगैरह की सारी कार्रवाइयाँ होंगी। देखिए, मैं अपने सरकार, अपने माननीय मुख्यमंत्री जी की तरफ से आप सबको स्पष्ट करना चाहता हूँ कि किसी भी भ्रष्टाचारी को ही नहीं हम जेल में भेजेंगे, भ्रष्टाचार को संरक्षण देना।
नहीं, कब गिरफ्तारी होगी इसकी? इसकी गिरफ्तारी कब होगी?
बिल्कुल आज आज इसके खिलाफ सारे सबूत जो है, मुझको जो जानकारी LDA दे रही है और उसके बाद शीघ्र कार्रवाई होगी, तुरंत कार्रवाई होगी।
चलिए चलिए, जनता को ये अश्योर कर सकते हैं हम कि LDA की तरफ से एक्शन लिया जा रहा है और और इसके खिलाफ एक्शन होगा।
जी जी बिल्कुल जी। और एक चीज और मैं रजत जी बना, बताना
लेकिन
अच्छा ये बताइए
चाहता हूं कि
लेकिन जी
रमन जी, छोटे छोटे बाबुओं पर तो ये इतना शिकंजा कस रहे
ऐसे लोगों को संरक्षण देने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई होगी और उनकी
जी
हैं, और जो संजीव सरन जैसे आईएएस बैठे हैं उनका ये कुछ नहीं करते।
संपत्ति जब्त करने की भी कार्रवाई होगी जो इस तरह का आर्थिक अपराध किए हैं, किसी प्रकार के अपराध से अर्जित किए हैं।
ये इनकी सरकार का भ्रष्टाचार पर दोहरा रवैया है।
कृष्णकांत जी, कृष्णकांत जी कुछ बोलिए, कुछ बोलिए आप भी।
देखिए, नहीं, मैं तो आपका इंतजार कर रहा था कि अभी आप किसी पूछ नहीं रहे हैं, लेकिन स्थिति है कि मैं अपने भाजपा के साथी नवीन श्रीवास्तव जी से पहले तो यह कहना चाहूंगा, जैसे उन्होंने कहा कि उसके पास साक्ष्य नहीं थे इसलिए छोड़ दिया जाए, गलत को गलत कहिए, हमारी सरकार हो चाहे आपकी सरकार हो, सरकारें आती जाती रहेंगी, लेकिन यह भ्रष्टाचारी अगर नहीं रहेंगे, इनसे हमारा या आपका सरकारें रहे न रहे सबका नुकसान समाज का हो रहा है, ये समाज के लिए पतित लोग हैं।
जी बोलते नहीं, नहीं, बीच में आप बोल सकते हैं, बीच में बोल सकते हैं आप। बिल्कुल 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 ठीक बात है। साक्ष्य दो दिन में कैसे आ जाएगा?
तो ऐसी स्थिति में इनके पास साक्ष्य नहीं था, पुलिस ने छोड़ दिया, ये कोई लॉजिक नहीं है।
नहीं, मैंने कृष्णकांत जी ये कहा है कि यह तो गंभीर विषय
साक्ष्य बहुत लोगों के पास नहीं होता है लेकिन पुलिस
नहीं
है, इस पर इस पर
पकड़ती है।
नवीन जी, नवीन जी
संबंधित अधिकारी
लेकिन हम नवीन, लेकिन हम
हमारे दर्शकों को बताइए।
ध्यान देंगे कि किस परिस्थिति में वो थाने से छूटा जो है।
नवीन जी के माध्यम से उत्तर नहीं, मैं नवीन जी के माध्यम से हम Uttar Pradesh सरकार से कहना चाहेंगे कि जाके इनकी पार्टी, इनकी सरकार है, कहे कि ऐसे भ्रष्टाचारियों को चिन्हित करके अगर प्रभु सिंह ने किसी तरह एक को पकड़ा, डीआईजी एक बाबू ग्रुप थर्ड के कर्मचारी के लिए अगर डीआईजी को फोन करना पड़ रहा है तो कम से कम इसके खिलाफ एक्शन ले कि लखनऊ में रह रहे, प्रदेश में रह रहे और लोग भ्रष्टाचार करने से घबराएं, बचे, तब तो कुछ बात समझ में आएगी।
नहीं, मुझे एक बात बताइए, मुझे एक बात बताइए, सबसे इंपॉर्टेंट ये है नवीन जी कि अगर LDA के वीसी ने एक्शन नहीं लिया हुआ था, नहीं लिया होता तो, तो, तो ये ऐसे ही घूम रहा होता। तो सवाल ये है कि आपकी सरकार कैसे कैसे उसको बैकअप कर रही है? कोई ईमानदार अधिकारी है, कोई एक्शन ले रहा है तो उसको बैकअप कैसे कर रही है? आप जनता पूछ रही है आपसे, आप बताइए, सरकार के एक रिप्रेजेंटेटिव है आप, क्या वो आज ये डिबेट खत्म होने के बाद क्या वो आज शाम तक गिरफ्तार होगा, सलाखों के पीछे होगा?
निश्चित रूप से रजत जी, निश्चित रूप से नहीं कृष्णकांत
अरे पहले तो यस्सो सस्पेंड हो, पहले तो यस्सो वहां का
दूसरी चीज,
जी,
सस्पेंड हो।
दूसरी चीज जनता ये भी चाहती है कि जो एसओ उसका, उसका बिल्कुल उसका, उसकी, उसका स्वागत कर रहा था और अपने बगल में बैठा के बिल्कुल उसका
सिर्फ उसके नहीं, देखिए बिल्कुल हाँ।
सुरती खिलवा रहा था।
वीवीआईपी ट्रीटमेंट कर रहा था, उसको भी, उसके खिलाफ भी एक्शन लिया जाए। तीसरी चीज है कि पुलिस महकमे से उसको उसका लाइसेंस निरस्त कराया जाए, ये बहुत जरूरी है, और उसकी जितनी प्रॉपर्टीज हैं उन सब की जांच की जाए।
निरस्त कराया जाए।
आप बताइए जनता को क्या एश्योर कर रहे हैं कि ये सारी चीजें कब तक होंगी?
देखिए रजत जी, कार्रवाई तो उनके खिलाफ आज ही होगी। दूसरी चीज, जैसा उनके खिलाफ आज उनकी गिरफ्तारी, उनके खिलाफ सारे साक्ष्य आज दिए जा रहे हैं।
कार्रवाई मतलब क्या होगी, जनता ये साफ जानना चाहती है। आज होगी, आज होगी, आज गिरफ्तार किए जाएंगे।
हाँ बिल्कुल आज दिए जा रहे हैं, गिरफ्तारी भी बिल्कुल गिरफ्तारी साक्ष्य देने के बाद।
चलिए चलिए,
चलिए कम से कम ये अच्छी
दूस,
निश्चित रूप से,
बात होगी।
दूसरी चीज जो जो उनके हथियार के विषय पे आपने कहा है, यह भी एक गंभीर विषय है।
निश्चित रूप से आज अगर वो गिरफ्तार होता है डकैत, वीरेंद्र जी आज डकैत गिरफ्तार होता है,
और रजत जी सुन लीजिए, मैं फिर स्पष्ट करना चाहता हूं, एक मिनट एक मिनट मेरी बात हो जाने दीजिए।
मैं मैं मेरे मैं आपकी बात काटना चाहूंगा। जी जी,
बिल्कुल स्पष्ट हमारे माननीय मुख्यमंत्री योगी जी का है कि जीरो टॉलरेंस भ्रष्टाचार पे, सिर्फ भ्रष्टाचार करने वाला नहीं, उसको संरक्षण देने वाला चाहे कितना ही बड़ा हो
देखिए ये सब आश्वासन
चलिए चलिए
और जिसने भी मदद की है
की बातें चल रही है, कार्रवाई अब
चलिए चलिए, जनता के
उनके खिलाफ कार्रवाई
तक एक भी हुई नहीं है,
सामने,
होगी और उसके
केवल आश्वासन की
जनता के सामने, नहीं
शस्त्र लाइसेंस पे भी कार्रवाई होगी
बातें हो रही है बस,
नहीं, जनता के सामने ये बात हो रही है।
और थाने से कैसे छूटा यह भी एक विषय रहेगा।
ये ये पूरे उत्तर, सुनिए सुनिए सुनिए, सबसे बड़ी बात है Uttar Pradesh की जनता देख रही है वीरेंद्र जी, और सारे ब्यूरोक्रेट्स देख रहे हैं।
आज तक एक भी कार्रवाई हुई नहीं है।
मुख्यमंत्री के सचिवालय में भी इसकी मॉनिटरिंग हो रही होगी, इसकी मीडिया सेल भी मॉनिटरिंग कर रही होगी। आज आपने जो आश्वासन दिया है कि सरकार इसको गिरफ्तार करेगी, आज शाम तक ये शिकंजे के अंदर होगा, सीखचों के पीछे होगा, तो निश्चित रूप से वीरेंद्र जी हम सबको आश्वासन देना चाहते हैं कि अगर ऐसा होता है तो हम इसको अप्रिशिएट करेंगे और हम ये समझेंगे कि सचमुच ये सरकार जीरो टॉलरेंस की स्कीम अपना रही है। लेकिन अगर नहीं, जी
देखिए देखिए रमन जी, मैं बताऊं कि मुक्तेश्वर नाथ ओझा जैसे लोगों के साथ आज मुकदमा दर्ज करने की ही नहीं, उनको विभाग से बर्खास्त करने की भी जरूरत है।
बहुत सही,
नौकरी से उनको
बिल्कुल,
एकदम सही।
बर्खास्त कर देना चाहिए और और इनकी जितनी संपत्ति है इसको जब्त करना
और उनको बेल न मिले ऐसे इंतजाम करने चाहिए।
सरकार कड़ी पैरवी करेगी तो बेल नहीं मिलेगी।
चाहिए और आय से अधिक संपत्ति का मुकदमा भी इनके ऊपर चलना चाहिए, क्योंकि एक बाबू अगर दस दस सौ सौ करोड़ दो दो सौ करोड़ का मालिक बन जाएगा, इस प्रदेश में जनता की गाड़ी कमाई लूट के रख लेगा, तो ऐसे में सरकारों के होने का क्या फायदा है?
और उन राजनीतिक दलों को कहिए जो टिकट देने तक के लिए
जब उत्तर
नवीन श्रीवास्तव जी
ही, टिकट मांगने तक भी हिम्मत करने लगा, ये
आप इसके खिलाफ इतनी सख्त कार्रवाई हो कि एक मैसेज जाए। देखिए समस्या इस बात की है रमन जी कि जब बड़े अफसरों का नाम आता है तो वहां सरकार मौन साध लेती है, जब बाबू लोग छोटों की मुलायम गर्दन दबाने की बात आती है तो उनके लिए खूब ढिंढोरा पीटती है, खूब ढपली बजाती है कि हम ये भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं।
जी, हम्म, उनको कहीं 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 ना कहीं शिफ्ट कर दिया जाता है उनको।
सरकार में शासन में कितने इनके आईएएस पीसीएस अफसर ऐसे बैठे हैं जिनके खिलाफ ये कार्रवाई नहीं कर रहे हैं, जिनके भ्रष्टाचार के मामले उजागर हो रहे हैं।
ट्रांसफर
नवीन श्रीवास्तव जी,
इनके मंत्री Uttar Pradesh में तबादला उद्योग चला रहे हैं, कृषि विभाग में लूट मची हुई है, लेकिन वहां नहीं इनके इनका संकल्प जाता है।
तक नहीं कर रहे हैं।
ये संकल्प बाबुओं के लिए है इनका।
सिंचाई मंत्री
नवीन श्रीवास्तव जी, नोएडा अथॉरिटी के बारे में तो अक्सर ये चर्चा होती थी, वहां के बाबुओं को के बारे में आप जाके देख लीजिए, वहां के बाबुओं का भी यही हाल है, वो भी करोड़ करोड़पति अरबपति बाबू हैं। सवाल ये है कि जैसे दूसरे स्टेट्स में जिस तरह से लोकायुक्त सक्रिय है, लोकायुक्त जिस तरह से फाइंड आउट करता है इन चीज़ों को, Uttar Pradesh में वो चीज़ें नहीं है। और यही वजह है कि Uttar Pradesh में कोई ईमानदार अधिकारी आ गया इस वीसी की तरह, कोई एक्शन लेने वाला आ गया तब तो ऐसे खुल जाते, नहीं तो ऐसे कितने मुक्तेश्वर ओझा तमाम महकमों में घूम रहे हैं ये, इनके खिलाफ कैसे एक्शन होगा, इनके खिलाफ
पड़े हुए हैं।
रमन जी 25 से ज्यादा बीसी जा चुके हैं जब से मुक्तेश्वर नाथ ओझा का प्रकरण चल रहा है।
कौन, इनके सोचिए सोचिए,
25 बीसी में किसी ने हिम्मत नहीं दिखाई लखनऊ LDA के उपाध्यक्षों ने। पहले बीसी है प्रभु नारायण सिंह ने जिन्होंने हिम्मत दिखाई, तो उनकी हिम्मत की तारीफ करनी पड़ेगी।
बिल्कुल उनकी हिम्मत की दाद देते हैं और अप्रिशिएट करते हैं इस चीज को।
लेकिन लेकिन सरकार की नीति और पुलिस के रवैये की आलोचना हो रही है यहाँ। यहाँ पर सरकार और पुलिस दोनों फंस गई हैं।
नवीन श्रीवास्तव जी, नवीन श्रीवास्तव जी, नवीन श्रीवास्तव जी,
प्रभु एन सिंह जी सरकार के ही अंग है
लेकिन
इन
और सरकार की ही मंशा के,
2011 में जो व्यक्ति नौकरी में कंफर्म हो
नवीन
देखिए वीरेंद्र जी,
रहा है, छह
जी
आपको थोड़ा अप्रिशिएट करना चाहिए कि
साल में अरबों कमा लिया, ये कहा?
न, बिल्कुल अप्रिशिएट कर रहे हैं, लेकिन नवीन श्रीवास्तव जी जी नवीन श्रीवास्तव जी,
सरकार की मंशा के अनुरूप ही प्रभु एन सिंह जी ने काम किया है और आगे काम होता रहेगा। देखिए रजत जी, एक
नहीं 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 नहीं
नवीन श्रीवास्तव जी,
विषय जो आपने कहा दूसरे प्रदेशों की तरह लोकायुक्त पर, लो, लोकायुक्त के विषय देखिए, जहां देखिए अधिक, अधिकारी हर सरकार में रहे कृष्णकांत जी, लेकिन सरकार की मंशा पे होता है, सरकार की मंशा पे होता है।
नहीं नहीं नवीन जी, सरकार के मंशा के अनुरूप नहीं, प्रभु नारायण सिंह ने अपनी ईमानदारी के अनुरूप काम किया है। सरकार की मंशा होती तो आवास के प्रमुख सचिव, आवास के प्रमुख सचिव, नोएडा में हैबिटेट सेंटर का मामला इतना जबरदस्त चला, अरबों रुपए का था, लेकिन आज तक आज तक आवास के प्रमुख सचिव हटाए नहीं गए।
हमारी सरकार की मंशा है, हमारी सरकार की मंशा के अनुरूप वो काम कर रहे हैं। पिछली सरकारों के अंदर न इच्छा थी, न नियत थी, न मंशा थी।
सबसे भ्रष्ट प्रमुख सचिव पंचायत के आज तक हटाए नहीं गए, आवास के प्रमुख सचिव हटाए नहीं गए, तमाम भ्रष्ट लोग बैठे, सरकार की मंशा के अनुरूप ये दरोगा काम कर रहा है।
देखिए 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 नवीन श्रीवास्तव जी, नवीन श्रीवास्तव जी, एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, सरकार की मंशा पे कोई डाउट नहीं कर रहा है, लेकिन सवाल यह है कि सरकार का इकबाल ऐसा होना चाहिए कि सरकार की मंशा के अनुरूप अफसरों की मंशा बदल जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है।
नहीं, छोटे बड़े सभी डरे हैं, सभी डरे हैं।
ऐसे छोटे बड़े सभी डरे हैं, ऐसा नहीं हो रहा है।
हाँ
ये एक केस है, ये एक व्यक्तिगत रूप से फील करने वाला केस है लखनऊ के इस वीसी का। अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया होता तो ये ऐसे ही दबा रहता। आप सोचिए ना, सरकार की मंशा सबको पता है कि भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस है, लेकिन आपके थाने में उसको उसका वेलकम किया जा रहा है और उसको वहां से छोड़ दिया जा रहा है। कम से कम इससे रिलेटेड जो भी अफसर हैं उनको भी तो सरकार की मंशा पता चलनी चाहिए, उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए।
बिल्कुल रजत,
नवीन जी, उनके खिलाफ जिस थानेदार ने बिठा के उसको उसका स्वागत सत्कार किया है, उसका वीआईपी ट्रीटमेंट किया है और उसको छोड़ दिया है, उसको सस्पेंशन, उसका ऑर्डर आज ही जाना चाहिए।
होगा, निश्चित रूप से होगा,
रमन जी, ये पहली घटना नहीं है।
निश्चित रूप से यह संज्ञान में वरिष्ठ अधिकारियों ने लिया होगा।
रायबरेली के जो अपराधी थे हत्याओं के, वह भी थाने में बाइज्जत है जो रिश्तेदार ही सरेंडर करने गए थे।
जी
ये वहां की घटना के बाद यहाँ की घटना है। इस तरह की घटनाएं रोज हो रही हैं। अब सरकार जीरो टॉलरेंस, आश्वासन, निंदा, अभी चार महीना बीत गया, परसों से हम पांचवें महीना प्रवेश कर गए हैं, तो कम से कम अब तो आश्वासन का कार्यक्रम बंद और कार्रवाई पे आना चाहिए।
नहीं, नहीं, कार्रवाई भी हो रही है कृष्णकांत जी। देखिए अभी सबसे गंभीर विषय रजत जी ने जो कहा कि अन्य प्रदेशों की तरह लोकायुक्त, जैसे मध्य प्रदेश या अन्य राज्यों में, Uttar Pradesh में भी लोकायुक्त संस्था है और आप देखेंगे कि पिछ हाँ अभी नहीं, उसी वही मैं कह रहा था कि लोकायुक्त संस्था को और मजबूत करने की आवश्यकता है।
लोकायुक्त है लेकिन इफेक्टिव इफेक्ट इफेक्टिव नहीं दिखती है। लोकायुक्त इफेक्टिव है ही नहीं आपके पास, नहीं बिल्कुल इफेक्टिव नहीं है।
जी निश्चित रूप नहीं रजत जी, मैं आपको थोड़ा
आप वीरेंद्र जी, आप बताइए कि कोई, मैं पिछले पिछले आठ महीने से
देखिए, वो एडवाइजरी है
आपकी जानकारी के लिए, नहीं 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 एडवाइज,
एडवाइजरी है
यूपी में,
हाँ
बस,
यूपी में जो लोकायुक्त है वो सलाहकारी संस्था है।
एडवाइजरी है, लेकिन देखिए मल्होत्रा साहब थे लोकायुक्त थे, उन्होंने बहुत सारे मंत्रियों के खिलाफ, अधिकारियों के खिलाफ जांच करके रिपोर्ट दी, जिस पर कार्रवाई भी हुई, लेकिन चूज एंड पिक पर हुई।
मैं आपको बता रहा हूं साल में
मायावती जी की
नहीं, मैं बता रहा हूं
नहीं,
सरकार में जिन
आपको, हाँ,
मेहरोत्रा तो खुद ही बेईमान था, भ्रष्ट था, वो जिससे पैसे ले लेता था
जिन जिन मंत्रियों पर चाहते तो उस पर कार्रवाई होती थी, नहीं होती थी।
लोकायुक्त,
उसकी सिफारिश
सपा की
लोकायुक्त,
नहीं करता था,
सरकार में लोकायुक्त की
लोक,
जो पैसे नहीं देता था उसके खिलाफ सिफारिश
सिफारिशें रखी रह गई, अखिलेश जी ने कोई कार्रवाई
बिल्कुल करता, और,
कर
नहीं की।
और
हाँ,
देता था जाके।
लोकायुक्त नहीं, नहीं, लोका
मेहरोत्रा के मामले में यह बात चर्चित थी कि जो उसने दिया
हाँ,
नहीं, लोक, और एक बात और भी है ना, एक
उसका फाइनल नहीं दिया,
और नहीं
बात, एक
चार्जशीट,
कृष्णकांत जी,
चार्जशीट।
चार्जशीट
और वर्तमान जो
बात और भी है, एक बात और भी है,
ये चर्चा थी।
लोकायुक्त महोदय, लोकायुक्त श्री संजय मिश्रा जी, इनके अपॉइंटमेंट के लिए मुख्य न्यायाधीश तक को हस्तक्षेप करना पड़ा, सुप्रीम कोर्ट को हस्तक्षेप करना पड़ा।
हाँ, ये तो सब लोग जान रहे हैं।
ये सारी चीजें हैं। Uttar Pradesh में हमारे पूरा विश्वास है संवैधानिक संस्था पे, लेकिन लोकायुक्त को और भी अधिकार मिले ताकि भ्रष्टाचार पर रोक
मेरी बात सुनिए, लोकायुक्त देखिए, देखिए Uttar Pradesh में लोकायुक्त,
लोकायुक्त को
लगे।
Uttar Pradesh में लोकायुक्त तो हमेशा से विवाद में रहा है जी।
रमन जी छापा मारने का, रमन जी लोकायुक्त को Uttar Pradesh में छापा मारने का अधिकार मिलना चाहिए, उसकी अपनी अलग फोर्स होनी चाहिए, उसमें अलग अधिकारी होने चाहिए और वो भ्रष्टाचार के खिलाफ मजबूत कार्रवाई करने का उसको अधिकार
हम्म,
देखिए, देखिए, मैं,
होना चाहिए।
अगर वो लिख रहा है तो उसमें कार्रवाई होनी चाहिए।
मैं, मैं मध्य प्रदेश, मैं एक एग्जांपल देता हूं, मध्य प्रदेश का एग्जांपल देता हूं।
निश्चित रूप से ये।
हालांकि मेरे एग्जांपल देने का मतलब ये नहीं है कि व्यापम जैसा बड़ा घोटाला उसको क्लीन चिट दे दे हम, लेकिन मध्य प्रदेश में लोकायुक्त संस्था वीरेंद्र जी बहुत बढ़िया काम करती है और शानदार काम करती है।
बहुत मजबूत है, बहुत मजबूत है।
मैं आपको बता रहा हूं, आप मीडिया चैनल्स पे देखें, हर दूसरे दिन तीसरे दिन कोई ना कोई विभाग का, चाहे पीडब्ल्यूडी का है, चाहे इरिगेशन का है, चाहे वो, अ, अ, अथॉरिटी का है, चपरासी तक के करोड़पति, करोड़ों को।
वहां तो चपरासी तक के घरों से करोड़ों करोड़ों किलो किलो सोना निकलता रहा है।
तो ऐसा नहीं है कि मध्य प्रदेश में ही सोना बरस रहा है, सोना तो यहां बरस रहा है, लेकिन वो सोना नजर नहीं आ रहा है।
यहाँ लोग जान नहीं पाए।
तो सवाल यह है कि इस संस्था को बहुत मजबूत बनाना पड़ेगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद नवीन जी, कृष्णकांत पांडे जी, वीरेंद्र जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और अपने पूरे Uttar Pradesh के दर्शकों को हम एश्योर कर रहे हैं कि ये डकैत, ये गुंडा और ये अरबपति बाबू जल्दी ही शिकंजे में होगा और जल्दी ही ये सीखचों के अंदर होगा।
जल्दी खत्म हो गया।
और जब तक ये अंदर नहीं होता तब तक हमारी कैंपेन जारी रहेगी और हम ये हमेशा सवाल उठाएंगे कि जीरो टॉलरेंस की नीति में इसको कैसे बख्शा जा रहा है। फिलहाल के लिए आज इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।
इस प्रोग्राम के सह संयोजक हैं MMR group building beyond excellence, शुद्ध प्लस पान मसाला, तुम में भी मैं हूँ, Urban Woods inspired by your dreams, सबके मन को भाए राजेश मसाला, पापड़ और gulab jamun, Indian Youth Film Academy, away to Bollywood. सबके मन को भाए राजेश मसाला, पापड़ और गुलाब जामुन।